Ten Fingers चैनल में आपका स्वागत है। हम कक्षा आठ के गणित का प्रश्नावली आठ दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक चार का बी भाग हल करेंगे। प्रश्न इस प्रकार से है। ए ब्रैकेट में a square plus a plus one bracket close plus five को सरल कीजिए और फ़र्स्ट है ए बराबर ज़ीरो, सेकंड ए बराबर वन और थर्ड है ए बराबर माइनस वन के लिए इसका मान ज्ञात कीजिए। तो हम इसको हल करेंगे। सबसे पहले तो हम इसी को व्यंजक को सरल करेंगे। इसको हम पहले ए का इन तीनों में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा a into a square plus a का ए में गुणा करेंगे प्लस ए इंटू वन। अब ये इतनी चीज़ें हो गई हैं, इनको हमने ब्रैकेट में क्लोज कर दिया प्लस फाइव। तो यहाँ पर हो जाएगा a cube plus a square plus a. इसका हल हमने ऊपर से ही शुरू कर दिया है तो इसकी हेडिंग हम यहाँ पर डाल देंगे। और ये है प्लस फाइव। तो ये तो हमारा सरल करने के बाद व्यंजक आ गया, अब ये और आगे हल नहीं होगा। अब a बराबर ज़ीरो के लिए इसका हम मान ज्ञात करेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा, जहाँ जहाँ पर a है वहाँ वहाँ पर हम ज़ीरो रख देंगे। ये हो जाएगा ज़ीरो का क्यूब प्लस ज़ीरो का square plus zero plus five. तो ये तीनों स्टेप तो हो गए ज़ीरो, अकेला फाइव बचा है तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव। अब सेकंड वाला है ए बराबर वन के लिए। पहले हमने जो व्यंजक हल किया है उसको लिख लेंगे। ये है a cube plus a square plus a plus five. A cube अर्थात वन का क्यूब प्लस वन का square plus one plus five. तो ये तो हो जाएगा एक धन एक धन एक धन पाँच, एक और एक दो और एक तीन और पाँच आठ। इस तरह से सेकंड वाले का आंसर आ जाएगा आठ। अब a बराबर माइनस वन के लिए।
तो यहाँ पर हम ये व्यंजक लिख लेंगे, ये मैंने साइड में हल किया है। ये है a cube plus a square plus a plus five. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर माइनस वन लेना है तो माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट के अंदर माइनस वन और ये है प्लस फाइव। तो देखिए, जब हम माइनस वन का गुणा तीन बार करते हैं, ये हमने लिखा minus one into minus one into minus one. तो देखिए, minus one into minus one, ये तो हो जाएगा प्लस वन। अब एक और बार है माइनस वन, तो ये हमारा आ जाएगा माइनस वन। तो जब भी तीन बार है तो उनका गुणनफल माइनस वन आएगा, दो बार है तो प्लस वन हो जाएगा, चार बार है तो भी प्लस वन आएगा। तो जब इवन नंबर आते हैं तो वो माइनस वन का गुणनफल प्लस वन आता है, यदि इवन नंबर की घात लगी हो सम संख्याओं की, और यदि विषम संख्याओं की घात लगी हो तो उसका गुणनफल माइनस वन आता है। जैसे यहाँ पर विषम संख्या की घात लगी है, अभी अभी मैंने आपको गुणा करके भी दिखाया है, तो ये तो हमारा आ जाएगा माइनस वन प्लस, अब ये स्क्वायर है तो minus one into minus one plus one हो जाएगा। अब ये प्लस माइनस माइनस आएगा और निशान भी यह माइनस का ही आएगा, माइनस वन प्लस फाइव। ये देखिए प्लस वन माइनस वन, ये माइनस वन और ये प्लस वन, ये दोनों मिलके तो हो जाएँगे ज़ीरो। अब ये माइनस वन प्लस फाइव, तो पाँच में से एक गए, चार बचे यहाँ पर, तो ये चार आ जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह से प्रश्न क्रमांक चार का बी भाग हल हुआ। कहीं कोई प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।